तो तुराखंट से गाज़सफा सांसत अनिल बलूनी को बिज़पी ने पौडी से लोकसभा का प्रत्याशी बनाया है जिसको लेकर वो धुआधार प्रचार कर रही है और द्वार से अपने प्रचार की शिरुआत करते हुए अनिल बलूनी भारत चीन बॉर्डर से होते जिसमें केंद्रे राज्यमंत्री आजेभट वैधायक दीवान सिंग बिष्ट समेट कई वरिष नेता और बड़ी संख्या में कारिकटा मौझूद रहे जोरान अनिल बलूनी ने लोगों से बिज़पी के बक्ष में वोट करने की अपील की और उन्हें भरोसा दिलाया कि वोशेत्र के विकास के लिए प्रतिवद्ध हैं एस वरान अनिल बलूनी पूरी तरह से होली के रंग में रंगे नसराय उन्होंने स्थाने लोगोर कारिकटां के साथ खुलों की होली भी खेले वहीं केंद्री राजमंत्री आजे बटने का आख या निल बलूनी जिस तरह से पौड़ी लोग सबा के लिए लगातार पिछले 6 सालों से काम कर रहे हैं ऐसे में पौड़ी की जनताओं है लोग सबचनाव में फारी मतों से विजई बनाई तो बीजबी ने पौड़ी से अंगल बलूनी को टिकट दिया है और इसमें लगातार प्रचार अभ्यान उनका चल रहा है और द्वार से प्रचार करते हुए वो राम्यगर पहुंची और जहां उनका भविश स्वाकत किया गया है तो रान उनों ने जीत का दाबा किया है जहां उन्हें कारे करता हूं के साथ जम कर फूलों की दो लिखी है अब कॉंग्रेस में कुछ समय तक बचे गा नहीं हर किसी को समझ आ गया कि देश में लोगों को विकास चाहिए लोगों को रोजगार चाहिए लोगों को देश को विक्सित भारत बनाना है उसके लिए सब चाते तो कॉंग्रेस के लोग भी छोड़ छोड़ के आ रहे